तो आप जैसे गैलरी को ओपन करते हैं तो आपका कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं परमिशन डिसलाइंट, देखिए यहाँ पे you can change theme setting app, कुछ सेटिंग करने के लिए बोल रहा है यहाँ पे गैलरी पे और परमिशन मांग रहा है। तो आपको यहाँ पे किस तरह से ऑन करना है, किसी के पास आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद अपने मोबाइल पे खुद से कर सकते हैं। कैसे करना है आप इस वीडियो को लास्ट तक एंड तक ज़रूर देखिएगा। हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, आपको किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं, आपको सेट को फॉर्मेट नहीं करना पड़ेगा, डिलीट नहीं करना पड़ेगा, कोई ऐप को इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा, कोई थर्ड एप्लीकेशन आपको डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा। मैं सिंपल यहाँ पे तरीका आप लोग को बता रहा हूँ। और हाँ दोस्तों, मेरे चैनल में अगर पहली मरतबा है तो प्लीज़ एक मतलब लाइक करके सब्सक्राइब कर देना। ओके दोस्तों, जल्दी से मैं वीडियो को स्टार्ट कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों, अगर आपके पास गैलरी है और गैलरी को ओपन करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाता है। तो आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, गैलरी जैसे आप देख रहे हैं इसके ऊपर प्रेस करना है। जैसे इसके ऊपर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐप इन्फो, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं परमिशन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके फ़ोन का जितना सारा ऑप्शन रहेगा वो सारा का सारा आपको ऑन कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन है, लोकेशन और स्टोरेज यहाँ पे ऑन करने के लिए बोल रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं ऐप परमिशन, आप इसको ऑन कर लेते हैं तो आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से अगर आपका नहीं हो पाता है तो आपको सिंपल तरीका आप लोग को बता रहा हूँ। यहाँ से अगर आपका नहीं होता है गैलरी, दोस्तों जैसे आप गैलरी को प्रेस करके रखते हैं इस तरह का इंटरफेस अगर नहीं आता है आपके फ़ोन में तो आपको सिंपल सा तरीका आप लोग को बता रहा हूँ। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, आपको अपने फ़ोन के अंदर जो सेटिंग जो होता है वो सेटिंग पे आ जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं सेटिंग, सेटिंग में आ जाना है। जैसे ही सेटिंग में आएंगे तो आपको एप्लीकेशन में आ जाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों जितना सारा एप्लीकेशन है वो सारा का सारा आ गया। उसके बाद आपको आ जाना है गैलरी में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गैलरी, आप वहाँ से भी आ सकते हैं। जो आप मैंने आपको बताया एप्लीकेशन को गैलरी के ऊपर प्रेस करके रखना है और एफ इन्फो में आ जाना है। तो सेम वही है, वहाँ पे सिंपल है। और यहाँ पे आप लोग को सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको गैलरी में आना है। जैसे गैलरी गैलरी के ऊपर आपको क्लिक करेंगे तो आपका कुछ फिर इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं परमिशन, जो आपको वहाँ पे मैंने बताया था, यहाँ पे आपका जितना सारा का सारा ऑप्शन है वो सारा का सारा यहाँ पे अलाउ कर देना है। तो यहाँ पे दो है, तो यहाँ पे दोनों को मैं ऑन कर देता हूँ। उसके बाद आपका अगर ज़्यादा और भी रहता है आपके फ़ोन में तो सारा का सारा करने का ऑप्शन आएगा, वो सारा का सारा यहाँ पे ऑन कर देना है। उसके बाद आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। तो ओके दोस्तों, इसको मैं बैक कर देता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं गैलरी जो है ये यहाँ पे सिंपल इजी तरीका है, यहाँ पे गैलरी ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे आप लोग देख रहे थे कि गैलरी ओपन नहीं हो रहा था, तो यहाँ पे सिंपल सा बहुत इजी तरीका है, आप अपने फ़ोन को ईजिली अपने फ़ोन को सॉल्व कर सकते हैं। तो ओके दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, अगले वीडियो में। Okay bye, thank you so much.